सर कुछ बच्चों का कॉन्सेप्ट है वाना का, सर वाना समझ में नहीं आता। बच्चे कहते हैं सर हमने सुना तो बहुत है पर लेकिन कभी यूज नहीं किया वाना। सर यूज क्यों नहीं किया? क्योंकि सर पता ही नहीं यूज कहां पे होता है, इसका सर मीनिंग क्या है, सर ये बनता कैसे है, सर इसका कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे पहली चीज ये सिंगुलर है या फिर प्लूरल है, सर कहां यूज करें। आज जितना भी कॉन्सेप्ट है ना वाना का, सारा कॉन्सेप्ट हिला दूंगा। यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा वाना। सबसे पहली चीज वाना है क्या? वाना एक Contraction form है। क्या है बाबू? वाना एक Contraction form है। मैंने कहा Want to और इधर कहा मैंने Wants to. क्या कहा मैंने? कहा Want to और Wants to. ये Want to और Wants to का Contraction form है वाना। क्या है बाबू? वाना Contraction form है किसका? Want to का, Wants to का। जहां भी आप Want to और Wants to use करते हो वहां आप वाना बोल सकते हो। एक और चीज, वाना नो सिंगुलर और नो प्लूरल। क्या कहा? Wanna no singular no plural. Plural के साथ भी और सिंगुलर के साथ भी आपका वाना का यूज होगा। सर एक कॉन्सेप्ट है उसको समझना आप, यहां ध्यान दो। मैंने क्या कहा? I want to play match, I want to play match. उसके बाद मैंने कह दिया he wants to eat food, he wants to eat food. यहां ध्यान दो, मैंने यहां पर यूज किया है क्या? Want to. यहां पर यूज किया है क्या? Wants to. क्योंकि सर ये ही सिंगुलर है, आई क्या है? प्लूरल। समझ में आ रहा बात? ये तो है आपका प्लूरल और ये है आपका सिंगुलर। Want to है आपका प्लूरल, Wants to आपका सिंगुलर। सर यहां पर वाना क्या है? Wanna no singular no plural, कहीं भी आ जाएगा। I want to play match, he wants to eat food. यहां पर क्या है, आप दोनों को हटा करके यहां पर कर दो अब वाना। क्या कर दो जी? Wanna. I wanna play match और ही वाना ईट फूड। समझ में आई बात? ये Want to और Wants to का ही Contraction form है। जब आपने वाना बोल दिया तो Want भी हट जाएगा और टू भी हट जाएगा, वांट्स भी हट जाएगा और टू भी हट जाएगा। लेकिन सर एक कॉन्सेप्ट है उसको समझो आप, यहां ध्यान दो। मैंने क्या कहा, एक कॉन्सेप्ट है वाना यूज कैसे होगा कैसे यूज नहीं होगा। एक्चुअली में जहां जो ये वाना है, ये तुम्हारा Want to और Wants to, Want to और Wants to का Contraction form है। लेकिन सर एक कॉन्सेप्ट है, यहां ध्यान दो। देखो ग्रामर क्या कहता है, जो ग्रामर कहता है वो चीज आप देखो। मैंने कहा इधर Want to, क्या कहा Want to, इधर मैंने कहा क्या Wants to. ग्रामर ये कहता है कि जो Want to है, Want to है उसी को आप वाना बोल सकते हो, उसी को आप वाना बोल सकते हो। ग्रामर ये बात कहता है। जो Wants to है इसको आप Wants to ही बोलना। क्या कहा बाबू? Wants to ही बोलना। सर ये ग्रामर का रूल है, ये कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, पढ़ा नहीं रहा भाई, कॉन्सेप्ट है। मैंने क्या कहा, क्योंकि Want to है हमारा प्लूरल, तो वाना ऑलवेज प्लूरल माना जाता है ग्रामर में। वाना ऑलवेज प्लूरल माना जाता है कहां पर? ग्रामर में। यहां पर Wants to क्या है बाबू? Wants to है सिंगुलर, तो इसलिए आपका Want to क्या है आपका प्लूरल है, तो वाना हो गया। लेकिन Wants to क्या है? सिंगुलर। Want to क्या है? सिंगुलर, तो इसलिए इसका वाना नहीं होता ग्रामर में, लेकिन स्पोकन में सब बोलता है।
स्पोकन में सब बोलते हैं Want to और Wants to का Contraction form वाना स्पोकन में चलता है धुआंधार, लेकिन ग्रामर क्या कहता है, Want to हमारा प्लूरल है तो Want to का ही Contraction form बन सकता है वाना, क्योंकि सर वाना ऑलवेज प्लूरल में आता है ग्रामर के अकॉर्डिंग। उसके बाद क्या है, Wants to क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर और प्लूरल का कोई मेल नहीं होता, इसलिए मैं ये कह रहा हूं जहां पर आप यूज करो वाना का यूज, लेकिन ग्रामर के अकॉर्डिंग आप ये देखो, ग्रामर के अकॉर्डिंग आप ये चीज देखो, यहां पर वाना का यूज कैसे होगा कैसे नहीं होगा। एक चीज और, मैंने यहां पर कहा तुम्हारा Ram, Ram wants to make food, Ram wants to make food, और इधर मैंने कह दिया you want to make food, you want to make food. अब सर यहां पर कॉन्सेप्ट क्या है, यहां पर कॉन्सेप्ट ही है, Wants to क्या है बाबू आपका सिंगुलर है, राम क्या है सिंगुलर है, इसलिए आपका क्या है Wants to. यहां पर यू क्या है प्लूरल है, यहां पर Want to क्या है प्लूरल है। जो ये आपका वाना है, वाना है, जो ये वाना है, वाना ऑलवेज माना जाता है प्लूरल ग्रामर के अकॉर्डिंग, तो ये वाना यहीं आ सकता है सर, वाना यहीं आ सकता है, you wanna, you wanna make food. उसके बाद सर यहां क्यों नहीं आ सकता, Wants to सिंगुलर है और वाना क्या है आपका प्लूरल, इसलिए ग्रामर के अकॉर्डिंग गलत है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं स्पोकन में आप Wants to और Want to दोनों को वाना बोल सकते हो, दोनों को वाना बोल सकते हो ओनली स्पोकन में, ये चीज याद रखना, रिमेंबर then always. उसके बाद यदि आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो Wants to का यूज होगा, पता है आपको। यदि आपका सब्जेक्ट प्लूरल है और Want to का यूज होगा। दोबारा देखो, Want to जो है वाना में कन्वर्ट हो जाएगा ग्रामर के अकॉर्डिंग, Wants to नहीं होगा सर, ये रूल ग्रामर का है, ठीक है, किसका है, ग्रामर का रूल। जहां पर आप Wants to करोगे वहां पर Wants to करना, वहां पर Wants to करना, कहां पर, जहां पर आप Want to करोगे वहां पर Wants to करना, लेकिन जहां पर आप Want to करोगे वहां पर आप वाना बोल सकते हो, ये ग्रामर कहता है। लेकिन स्पोकन में Wants to और Want to दोनों का Contraction form वाना बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने तुम्हें ग्रामर का कॉन्सेप्ट बताया है, यहां पर ग्रामर Wants to को वाना कन्वर्ट नहीं करता, ये ग्रामर रूल ग्रामर के अकॉर्डिंग गलत है। Okay, thank you, take care.